जय हिंद दोस्तों, आज किंग्स इलेवन पंजाब और Rajasthan Royals के बीच IPL 2020 का नौवां मैच था। Rajasthan Royals के राहुल टेवटिया ने एक ओवर में पांच छक्के जड़े शेल्डन कॉटरेल की गेंदबाजी पर। Rajasthan Royals के कप्तान स्टीव स्मिथ ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया और किंग्स इलेवन पंजाब ने विशाल 223 रन बनाए 20 ओवर में, वो भी केवल दो विकेट के नुकसान पर। किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से सबसे ज़्यादा रन MayankAgarwal ने बनाए। MayankAgarwal ने 106 रन बनाए, वो भी मात्र 50 गेंदों पर, जिसमें उन्होंने सात छक्के जड़े और 10 चौके। वहीं किंग्स इलेवन पंजाब के कप्तान केएल राहुल ने भी उनहत्तर रन बनाए। Rajasthan Royals की तरफ से अंकित राजपूत और टॉम करन ने एक एक विकेट लिए। तो Rajasthan Royals को ये मैच जीतने के लिए 20 ओवर में 224 रन बनाने थे, जो कि काफ़ी मुश्किल लग रहा था। लेकिन SanjuSamson, Rahul Tewatia और स्टीव स्मिथ के अर्धशतक ने इसको आसान कर दिया और Rajasthan Royals ने इस मैच को आखिरी ओवर में जीत लिया। मैं आपको फिर से कह देता हूं कि राहुल तेवतिया ने शेल्डन कॉटरेल को एक ओवर में पांच छक्के जड़े। SanjuSamson ने शानदार पिचासी रन बनाए, जिसमें उन्होंने सात छक्के और चार चौके जड़े। स्टीव स्मिथ ने भी अर्धशतक जड़ा और राहुल तेवतिया ने तिरपन रन बनाए इकतीस गेंदों पर, जिसमें उन्होंने सात छक्के जड़े। किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से मोहम्मद शमी ने तीन विकेट लिए, शेल्डन कॉटरेल ने एक विकेट लिए, जिमी निशम ने एक विकेट लिए, वहीं मुरुगन अश्विन ने भी एक विकेट चटकी। तो दोस्तों, अब तक का मुझे पर्सनली ये सबसे रोमांचक मैच लगा, बहुत मज़ा आया। मैं ये कह सकता हूँ कि इस मैच में छक्कों की बरसात हुई। अभी कल मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच IPL 2020 का दसवां मैच है। आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआओं में याद रखें।